प्रा कथन इस शब्द वेच एक शील वंत मुगदा नायका दी पेके कर दी वस्था ते फेर विवाह दी वस्था दसी है। इस रूपक वेच फेर जीव दी अचेत ते सुचेत वस्था दा नरूपन कीता है। सिरी राग महला चवथा कर दूजा शान्त एको अंकार सतगुर परसाद मुंद यानी पेईड है क्यो कर हर दर्शन पिक है। प्रशन अजान इस्त्री पेके कर विच अपने पती दा दर्शन के न्य वेखे। अर्थात अचेत जग्यासु एस संसार विच अपने परमेशर दा दर्शन की कूँ वेखे। उत्तर हर हर अपनी किरपा करे गुर मुख साहुरडय काम सिख है। हर हर अपनी किरपा करे ते ओहो सहुरे कारदे काम जो अथे जाके काम मौने हान ओ एथे ही सेख लवे। साहुरडय काम सिख है गुर मुख हर हर सदा ते आए। अर्थात जीव संसार विच हुंदियां पर लोक विच सहाई होन वाले काम से खलवे। की कूँ उत्तर गुरु द्वारा ओह की सदा हर हर करके हरीनु ते आवे। सहिया विच फिरै सुहिली हर दर्ग है बाह लुडाए। ऐसा करने नाल ओह जीव रूपी मौन्द इस संसार विच अपने सात संगी मित्रा विच सूखी फिरेगी। ते अगे पर लोक विच हरीदी दर्गा विच जाके भी बाह लुडांदी विचरेगी। प्रशन संसार कर्म पूमी है एस एक जन्म विच कीते कर्म कीकूं पिश्रे जन्मा नल मौक जावनगी। सो तर्म राजदे लेखे अउन सार जीव दे कीते शोब कर्म कटके रहे माड़ियां दी बाकी कीकूं शुटेगी। उत्तर लेखा तर्म राए की बाकी जाप हर हर नाम के रखे तर्म राजदा लेखा करके उस दी कड़ी होई बाकी उस जीव दे हर हर नाम दे जपने करके मेट जाएगी। अर्थात मोख जाएगी। मोंद ए आनी पे यडए गुरु मोख हर दर्शन दिखे। एओ जान जीवरु पेस्तरी संसार विच हुंदियां ही गुरु द्वारा हरी दा दर्शन देख लाएगी। हुण सुपाग मोंद दे विवा हो जान दा परसंग तोर दे हन। मर के पर लोग जान दी था जोंदे दी प्रापती होनी एह हरी रूप पती नल व्या हो जाना है। विया हो हो आ मेरे बाब बुला गुर मुखे हर पाया। हे मेरे पिता मेरा व्या हो गया है अते मैं होन हर रूप पती गुरु द्वारे पालिया है की कूँ। अग्यान अंदेरा कटेया गुर ग्यान परचांड बलाया। मेरा अग्यान रूप नेरा कटेया गया है जो मेरे ते पती वेच उला सी होन गुरु दे ग्यान दा तरिखा अलंबा मेरे अंदर बाल दिता गया है। हाँ जाद बलेया गुर ग्यान अंदेरा बिन सेया हार रतन पदार्थ लदा गुरूदा ग्यान बाल उठेया तां अग्यान रूप अंदकार दूर हो गया तां उस चानने वेच मैनू रतन अमोलक पदार्थ अंद्रों ही लब प्या है ओहु रतन हरी आप है ऐस प्राप्ती दा फ़ल एह होया के हौ मैं रोग गया दुख लाथा आप अप गुर मत खादा हौ मैं दा रोग दूर हो गया है एस दे दूर होन नाल ताप संताप ते जन मर्ण दा दुख भी दूर हो गया है हां उसे गुरू दी मत द्वारा अपे पाव अपने शुद अपे ने अपे अर्थात अपने होंवाले अपिनू खाले आ है प्रशन फेर वे शोड़े दा डारता नहीं उत्तर अकाल मूरत वार पाया अब नासी ना कदे मरे ना जाया वार जो मैं प्राब्त कीता है कालतों रहत सुरूप वाला है ओ कदे नाश नहीं हुंदा हाँ ना ओ कदे मर्दा है ना ओ कदे जनमया है विया हो होआ मेरे बाबोला गुर्मुखे हर पाया हे मेरे बाबल एदान दा मेरा व्याहा होया है ते गुरु द्वारा मैं ऐसा हरी रूप पती प्राव्द कर लिया है होन वे शोड़े दा डर नहीं बाबला विवाह सबंदी जान्य दाज आद गला होंदिया हन होन आत्मिक जान्य ते दाज दस दे हन हर साथ सते मेरे बाबोला हर जान मेल जान्य सुहंदी हे मेरे बाबल मेरा पती हरी साथ ही साथ है अरथात जो सदा साथ सुरूप है ओ हो मेरा पती है अते उस दे प्रेमी उस नल मिले हुए हरी दे जनांदी जो जन्ग बनदी है सो बड़ी शोबनी कुहंदी है पेव कड़े हर जाप सुहेली वेच साहुरडे खरी सुहंदी यों जो जीवरू पेस्तरी संसार विच हुंदियां हरी नु जपे ओहो एथे सुखी हो जान्दी है अते पर लोक विच जाके साच मुच शोबनी को हो जान्दी है साहुरडे विच खरी सुहंदी जिन पेव कड़े नाम सुमालेया हाँ जैसने संसार विच नाम सिम्रिया है ओह पर लोक विच जाके साच मुच सुभाई मन हो जान्दा है साब सफले व जानमतिना दा गुरु मुख जिना मान जेन पासा टालेया हां जिन्ना ने गुरु द्वारा माननू जेत के पासा टालेया पावसंसार जातरा पूर्ण कीती उन्नादा सारा जनम सफला हो गया है हार सांत जना मिल कार्ज सोहेया वरपाया पुर्ख अनन्दी हां मेरे व्यादा कार्ज हरी दे संत जना नाल मिलन करके सोना हो गया है इस जन्य दा अन्दा अनन्द सुरूप पुर्ख मैं वार पालिया है हार साथ साथ मेरे बाब बोला हार जान मिल जन्य सुहंदी हां मेरे बाबल हरी साथ सुरूप ता मेरा पती है ते उसदे नाल मिलके हर जन आए उनना दी बनी जढ़ी ज़ान्य सोबनिक ज़ान्य हुंदी है हर प्रभ मेरे बाब बोला हर देवो हो दान मैं दाजो हुन सहुरे कर्दी ज़ान्य आई दासके पेके कर्दीशेहदा जिगर करन लगे हन हे मेरे बाबला हर हर रूपी प्रबुदे नामदा दान मैनू दाजदी थामे देओ हर कपडो हर सोबा देवो हो जित सवरै मेरा काजो हर हर दे उचारन दाही शोब दायक कपडा देओ जैस नाल मेरा व्याहा समर जावे हर हर पगती काज सोहेला गुर सत गुरदान देवाया हर हर नाम दुआरा कीती पगती दा काज सुखदाई कार्ज है एह पगती दा दान पूरे गुरू सत गुरू ने मेनू देवाया है खांड वर पांड हर सोबा होई एहो दान नार लैर लाया खंडा ब्रह्मंडा विच शुबा होई है एस हरी नाम दान तल होर दान कोई नहीं होर मानमुख दाज जे रख दिखाल है सो कूड अहंकार कच पाजो होर मानमुख लोक जो दाज वियाहा विच रख के दिखाल देहान कूड है हंकार है काच है अतेपाज है हर प्रब मेरे बाबला हर देवो हो दान मैं दाजो हे मेरे बाबल मेरे हर प्रबुदा नाम रुपी दाज दान दी थामे मैंनो दियो तीसरी शे वियाह दा फाल अलाद हुंदी है होन ओ पाख लेंदे हन हर राम राम मेरे बाबला पेर मेल तान वेल वदंदी है मेरे बाबल तुसा समझ लिया है के मेरा पती पापा दे हरने वाला हरी है जैसनों लोक राम राम कहके पकार दे हन उस पती नाल में जग्या सुरूप इस्तरीदा मेल होया है जैस दे मेल नाल वेल वदी है हर जुग है जुगो जुग जुग है जुगो साद पीडी गुरु चलन दी गुरु दी एह पदत हरी नाल जोड के जोग तों जुगां तक सदा चलेगी जोग जोग पीडी चले सातगुर की जिनी गुर मुख नामते आया हां सत्गुर्दी पीडी जोग जोग वेच चलेगी पाव उन्ना सिखांदी पदत जिन्ना ने गुरु द्वारा नामती आया है हार पुर्ख ना कब ही बिन से जावे नित देवे चड़े सवाया क्योंके हर पुर्ख पाव अकाल पुर्ख कदे ना बेन सदा है ना जानदा है इस करके उस सदा जिऊंदे दी दिती दात सदा मिल दी है ते स्वाई हो हो के मिल दी है नानक संत संत हर एको जाप हर हर नाम सुहन दी है नानक हरी संता दा रूप है ते संत हरीदा रूप दोए एको हन सो हर हर नाम जपदिया शोबनी को हुईदा है हर राम राम मेरे बाबुला पेर मेल तानवेल वदंदी हे मेरे बाबल मेरा पती पाप हरता हरी है जिसनों लोक राम राम कहके पुकार दे हन उस नाल में जग्यासु रूप इस्तरीदा मेल होया है जैस दे मेल नाल वेल वदी है व्याखिया इस शब्द विच मनुख दी आतमान दा परमातमा नाल मेल कन्याते वर्दे विवाहा सुन्दर रूपक विच वरनन कीता है अंक एक विच पुच्छ है कि ही एस लोक विच वासदियां परमातम देव नाल मेल हो सकदा है उत्तर विच दसिया है कि एस लोक विच वासदियां ओ कुश प्राब्द कर लवे जो पर लोक ग्यां कामांदा है तां मेल हो जानदा है ओ की है तां दस्या है के ओह है हरी दा सिमरन जो सदा करे ते ओह सिखे गुरु पासों ऐस दा फेर फाल दासदेहान के साथ संगियां वेच सूखी ते खोश विचरेगा ते दरगाह वेच अचेंत ते सूखी जाएगा क्योंके हरी नाम दे जपन नाल सारे शुब कार्ज रास हो गई होनगे ते पिशले कीते करमान दी बाकी चुक चुकी होवेगी सो ऐस तरह परमेशर प्राप्ती दी चाह वाला अनजान मानुख जियोंदे जी हरी नूँ प्राप्त हो जाएगा अंक दोविच हो चुके विवाह दे रूपक विच नाम प्राप्त पुर्ख दी वास्था दा वरनन है ओह यौँ है के गुरू द्वारा पाई नाम दी सिद्धी जाद हुंदी है ता अग्यान दा अंद कार दूर हो जानदा है ते ग्यान दा चानना हो जानदा है क्योंके नाम सिमरन ते गुरूप देश नाल हमें बिन से जान दी है ते अपना शुद आपा परगट हो के हमें वाले आपेनू खा जान दा है। फिर देश पेंदा है के कूर दी पाल विचों त्रोट गई है ते हरी नाल साधी वेथ नहीं रही। ओह सानू अंदर प्रावत हो गया है पर अपनी मेहर नाल एह प्रावती सदैवी हुंदी है फिर कदेश काल मूर्त प्रभू नाल वेथ नहीं पैंदी। आंक तेन वेच व्याह केकूं हुएा। दे वेरवे वेच प्रावती दे हो रांग वर्नन करदेहन के संता हरी जनान दा साथ संग प्रावत होया है। हरी नाम दे सिमर्न वेच ऐस साथ सांगतों बहुत लाब वदया है। जमें व्याह वेले लाड़ा जान्य नाल आउंदा है तिमें प्रबु दी प्रापती दे साधन नाम ते गुरुतों शोट होर सहाएक हरी दे प्यारे उस दे संत जन मिल दे हन जिनननों हरीदे जानबी आखीदा है जो हरीदे गुन गाइन करदे साधे प्रेम दे नाम जाप उत्षान वदाउंदे हन फिर दासदे हन के इहना जान्यी रूप संतां दे सांगदा लाब एहे है के एहे मान जो अपने राहे तुरदा नाम दा विग्ण करी हो जान्दा है इनना जान्यां दी सोबत वेच उस माननों जत लईदा है जिमें चौंपड दे खेलारी पासे सेट सेट के बाजी जत दे हन ते में माननों एस दे रुचे कमा दे माडे फाल दिखा दिखा के ते मान जिते संतां दे दर्शन करा करा के उनना रुचिगां तो मोड लईदा है जो एस नो मोड मोड संसारा कर कर दिगा हन एस तरह सारा कार्ज संत जनानों मिल के सफल हो जान्दा है जथा हर संत जना मिल कार्ज सोहेया वार पाया पुर्ख अनन्दी अंक चार होन व्याह दा रूपक सारा मुकम्मल करने लई पेके कर दे विवाह विचले हिसेनू लेंदे हन के व्याहता हो गया होन हे पेकेयो तुसी दाज पाऊ दाज पकती दा मंग दे हन हरी दा कपड़ा ते हरी दी शुबा मंग दे हन अर्थात हरी दे नाम दा रास ते सुन्दर्ता दा एहसास मंग दे हन अंत्रीव परतीती उजल्ता ते सुन्दर्ता दी उपज पेंदी है होन सोच पेंदी है के पेकेता होए ऐस संसार दे लोक एह नाम दा दान कित्थों दे सकते हन। ऐसलिए आप दास देहन के एह पगती दा दान साथ गुरू ने दिवाया है। प्रशन हुंदा है के साथ गुरू ता देवी पाख़दी वस्तू है, पार लोकिक दाता है, ओह पेके कार्विट की कूँ गिनिया गया। उत्तर एह है के पार लोकिक हुंदा होया है, ता ओह गुरू भी संसार विट ही है, सो एस लोक विच वस्तन करके गुरू पेके करदा भी है। एस करके उसे गुरू तो मंग देहन के मैंनू हरी नाम, हरी शोबा, हरी पकती दा दान देओ, एहो मेरा दाज होवे, गोया संसार दे लोकां तो कोई संसार के वस्तू दी मंग नहीं कर रहे। दाज वेच भी ऐस संसार विच सब तो सोने पेके साख साथ गुरू तो ओही हरी शोबा दाज मंग जाए है, जो दाज के है ही गुरू पास एस करके भी उस तो मंग कीती है। एह जाद रहे के दाज मापे व्याहा हो चुकन दे मगरू देंदे हन। इस करके एथे भी दाज दाज जेकर व्याह दे पिछो है। ते परमार्थिक कटाख गुर्मत दा एहे है के व्याहा हो चुकन मगरू भी पगती, नाम ते नाम रस ते नाम दी सुंदरता दे एहसास अर्थात ब्रहम ग्यान होके ब्रितियां वेच इंद्रियां वेच रोम रोम वेच ब्रहम अरूड रहे ताही ग्यान दा रास मिलदा है। सफल ग्यानी दियां ब्रितियां के ओस दाता स्रीर ही ब्रहम अरूड ता नाल शर्शार रहना चाहिए। जेत सवरे मेरा का जो दा पाव है के होन हरी रास वेच जो होंस जुगत अनांद मैं जीवन है ओव व्याहा ही सफलता है व्याह दा सवरन दा पाव सफल ब्राम ग्यानतु है हरी दा सिमरन रास ते हरी दी सर्स बृति अरूडता इको गलाहन आंक पांज व्याहदा परियोजन आल उलाद भी हुंदी है आंक पांजवेच एसनु लेके व्याहदा रूप का पूरा कर दे हन एस विच दा सदे हन के जो प्रावती होई है ओएक व्यक्ती ते बस नहीं हो गई ओगे वदी है गुरसेख सादू संत गुर्मुख साड़े साथ सांगनाल पैदा होई हन एह मानों वेल वदी है एह गुरू की चलाई पीडी चल पई है ते चल दी रहेगी निरोकत शांत दा पाव है कविता काव दी कोई रचना हरीदे जासदा गीत बाणी ब्योरे विच दस्या है के संगीत विद्या अनसार शांद जां शांत एक परबंध है खाटपदी परबंध दे पे दाविचों एक पेद है सिरी गुरु गरंथ सहब वेच कई रागां वेच शांत वेदमान हन गावने लई तार दी सूचना थाओं थाई नालो नाल कार पहिला जां चवथा आद लेख के कीती होई है एह चार तो के भी हन ते शे तो के भी मुंद दा पाव है संस्कृति विच मुगदा पुरातन पंजाबी विच मुंद जुआन इस्तरी वर प्राप्ती दी उम्रा दी मुट्यार काव विच ऐसी मुट्यार जैसनू जोबन आद दा ग्यानना होवे पर चाव परया रहया होवे पाव विच नवीन जग्यासू चाव परया मनुख जो वाहे गूरुजी दी प्राप्ती दा चाहवाण है पेयेड है पेवकड है पाव पेकेकार विच पाव एस लोक विच देखो पेया पिखह दा पाव है वेखे, सहुर्डए कम सिखे दा पाव है सहुरे करदे कम, पाव पर लोक विच कम ओन वाले कारज, सही दा पाव है सहलिया, पाव सात संगिया, बाहल डाए दा पाव है बाहाँ खुशी दे नाल, लाड नाल उलार के टुरना, किरखेदा पाव है संस्कृती वेच क्रेख पाव खिचना, खेच लेना, हाल चलाउना, खेच कड़ना, मिटा देना, मिटा देवे जथा तह पया परगास, मिटेया अंदे आरा, जो सूर जरेन के राखी, वार स्री राग महला चौथा नमबर दो, पंजाबी वेच क्रेखा करना, ने दीना करननों भी केंदे हन, खेटी वेच कहाबूट खेच कड़ दे, दूर कर देने, जथा बेखे बेकार दोस्ट क्रेखा करे, एन ताज आतम होए ते आई, सिरी राग महला पहिला एथे क्रेखा पाद दस्दा है के जीकून दीना करन वेले नकमे कहाबूट पोट के, दूर करी दे हन, ऐस तरह नाम जपदे यां हिर्दे दे, डूंगे थाई कीते करमा दे, बैठे संसकार, उखड उदर दूर हुंदे हन ओहो संसार ही तरम राइदे लेखे विच हुंदे हन, जाद हिर्देतों उखड गए, ता तरम राइदी बाकी आपे दूर हो गई, जा मेट चोक गई, किरखे दा आर्थ खेती भी है, जथा उर्ज रहे औरे बावर गावर, जो किरखे हरे आयो पसुआ, गवडी पूर्भी महला पंजवा दिखे दा पाव है देखे, परचांड दा पाव है तेज अगनी अलांबा पामबड, सात सते पाव जो सात ही सात है, निरोल सात स्रूप है जेन दा पाव है पंजाबी वेच जेन ना पाव जितना जत के पासा टाल्या दा पाव है चौपड दी खेड वेच दांद खांद दे पासे हुंदे हान, जिन ना उते गेनती लई बिंदिगा हुंदे हान इनानु हाथ विच लैके सिट देहान, जैसनु टालना कहिं देहान, टले पासियां तो बिंदियां दी गेनती लैके नर्दानु चलौं देहान नंबर दो, मुहावरेवित किसे चल रहे राउनों बदल देनों पासा टालनाख देहन पाव जिन्नाने माननों जित के संसारा कार राउनों बदल के इश्वरा कार कर लिया है अनन्दी दा पाव है अननांद रहन वाला ते अननांद देन वाला दाजो दापाव है दाज, ओह कपड़े आद सामान, जो पेके करदे काकीनू व्याह करके नार देंदे हन, काज दापाव है पंजाबी विच कम, व्याह दा कम, विवाह, वरपांड दापाव है ब्रहमंड, नार अलेर लाया दापाव है होरना विच रखेया उनना वरगा ना, पर उना तो वक्षरा ते वदिया देसे पाव है वदिया काच दा पाव है कच्चा पाजो दा पाव है बनावटी वेल दा पाव है संस्कृती वेच वल बेल लता वल पाव संतान हुंदा है वेल वदनी पंजाबी मुहावरे विच संतान हो पैन ते वदनु आख दे हन। पेर मेल तान वेल वदन दी, तान पाविस्तरी पती नाल मिलके वेल वदाउन हारी होई है। पाव वाहिगुरु प्राब्ती देक सफलता एह होई है कि अगों होर लोक साथ संग विच लगके नाम प्रेमी हो गई हन। ते साथ संग दा परवार अरथात नाम प्रेमियां दा पंथ टौर प्या है। एसदा पाव जे गुरु दी गुरु पीडी लिया जावे तान अगली तउक रोक दी है। जैसविच फुर्माया है जिने गुर्मक नाम दी आया। जिनना ने गुरु दौरे नाम दी आया है। एस दा पाव नाम प्रेमियां गुर सिखा संग वाल शिपस्ट है। सांत सांत हर एको, हरी सांतां दा रूप है, ते सांत हरी दा रूप है, जे ऐस दा अर्थ कीता जाए के हरी ही सांत दा सांत एको सांत है, होर कोई सांत नहीं है, ता इसे शाबद विच आ चुकिया तुकां, हर जान मिल जान्य सुहंदी, अंक तैन ते, सांत जना मिल कार्ज सोह ना खंड़न हो जाएगा इना तोकां वेच सांत टे हरी दो वक्र वक्रियां हस्तियां घिनिया हन जथा हार सांत जना मेंल कारज सोहे या वर पाया पुर्ख अननंदी हरी नुँवर ते सांता नुजैनी श्पस्ट पदां विच वक्ष वक गिनिया है हरी ते संत एक रूप होर थे भी वर्नन होई हन जा था राम संत मह पेद के शनाही एक जान कई मह लाख करोरी गौडी पूर्बी महला पंजवा अर्थात राम संत विच फर्क नहीं पर ऐसा संत लखा करोडां विचों कोई एक हुंदा है